हेलो दोस्तों, Car Duniya से मैं विनीबा फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हमारे इस वीडियो में आप देखेंगे Hyundai Grand i10 Nios का Top Most Variant Asta। ये गाड़ी आपके सामने खड़ी है, ये पेट्रोल में भी आती है, डीजल में भी आती है, मैनुअल ट्रांसमिशन भी आपको इसमें मिल जाएगा और AMT ऑटोमेटिक भी आएगा। ये जो पर्टिकुलरली आप देख रहे हैं ये है पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन में। आप डीजल लेना चाहते हैं, इवन अगर आप ऑटोमेटिक भी लेना चाहते हैं तो भी हमारे इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि features सारे सेम मिलेंगे। प्राइसिंग्स आपको मैं मैनुअल ट्रांसमिशन की बता दूं तो पेट्रोल का एक्स शोरूम कॉस्ट है seven lakhs forty three thousand nine fifty rupees, जो कि यूपी में ऑन रोड पड़ती है eight lakhs forty six thousand nine eighty rupees की। डीजल में प्रेजेंट का एक्स शोरूम कॉस्ट है eight lakhs fifty one thousand four fifty rupees, जो कि यूपी में ऑन रोड हो जाएगी nine lakhs sixty seven thousand rupees की। प्राइसिंग्स ऑन रोड पे मैंने दोस्तों सिर्फ कंपलसरी चार्जेस को ऐड किया है। इवन आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं, मैंने AMT ऑटोमेटिक की भी प्राइसिंग फ्लैश कर रही है। और दोस्तों ये जो कलर आप देख रहे हैं इस गाड़ी का, ये है एक्वा टील कलर। देखिए डार्क ग्रीन कलर है और बहुत ही फेमस है इस गाड़ी में ये कलर, लोग इस कलर को काफ़ी लाइक करते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसके Top Most Variant में क्या-क्या मिल जाएंगे features. तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम इस गाड़ी के फ्रंट से। तो यहाँ पे आप देख लीजिए इसकी ग्रिल, आपको बता दूं मैं नियोस के अपने हर वीडियो में बताता हूं, यहाँ पे कलर के हिसाब से दोस्तों ग्रिल चेंज हो जाती है। अगर आप इसको वाइट या फिर सिल्वर कलर में गाड़ी परचेज़ करेंगे तो ग्रिल आपको सिल्वर कलर की मिलेगी। इसके अलावा और कोई भी कलर लीजिए तो यहाँ पे ग्रिल जो है देखिए ग्लॉसी ब्लैक फिनिश की मिलेगी। और इसी ग्रिल्स में आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे देखिए बूम रैंक शेप की डीआरएल लाइट्स मिल जाएंगी। अब आई बात Top Most Variant की, तो यहाँ पे देखिए प्रीमियम फीचर मिल जाता है। इसमें आपको मिल जाएंगे प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स। यहाँ पे Top Most Variant की लाइट जो है वो ज़्यादा बेटर आपको मिलेगी। उसी में फ्रंट के टर्न इंडिकेटर्स देखिए ब्लिंक कर रहे हैं और फॉग लैम्प्स यहाँ पे मिलते हैं प्रोजेक्टर बेस्ड। तो यहाँ पे देख लिया हमने इस गाड़ी को फ्रंट से अच्छे से चेक कर लिया। चलिए चलते हैं साइड प्रोफाइल को एक्सप्लोर करने और आपको दिखाते हैं इस गाड़ी का साइड लुक। तो यहाँ से आप देख सकते हैं 3805 mm की इस गाड़ी की लेंथ है। सारे डायमेंशंस स्क्रीन पे फ्लैश कर रहे हैं, आप चेक कर लीजिए। चलिए अब साइड प्रोफाइल को एक्सप्लोर करने के लिए मैं आ जाता हूँ गाड़ी के उस साइड पे। और यहाँ से चेक करते हैं सबसे पहले हम इस गाड़ी के व्हील्स। तो ये देख लीजिए, इसमें आपको डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। इसकी व्हील्स की खूबसूरती ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे देखिए डुअल टोन है, सिल्वर और ग्रे स्टोन पे इसके व्हील्स मिलेंगे। ये एलॉय व्हील्स हैं तो ये ज़्यादा मजबूत भी रहते हैं। इसके अलावा यहाँ पे चेक कर लीजिए व्हील साइज़ ये लिखा हुआ है one seventy five oblique sixty R fifteen inch के व्हील्स दिए हुए हैं। चलिए और features को एक्सप्लोर करते हैं। तो मिरर्स जो है इसके आउटसाइड वो बॉडी कलर्स में है, उसी में एलईडी साइड टर्न इंडिकेटर्स दे रखे हैं। अब देखिए एक और प्रीमियम फीचर मिलेगा टॉप मोस्ट वेरिएंट एस्टा में, इसमें देख सकते हैं क्रोम डोर हैंडल्स हैं। तो ये हैंडल्स दोस्तों ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं। और इवन यहाँ पे चेक करिए तो ये ब्लैक रंग का एक स्मार्ट एंट्री बटन भी दिया हुआ है। अभी कीज़ चेक कराता हूँ तो इनको भी आपको चेक करा दूंगा किस तरीके से वर्क करेंगे। इसके अलावा अगर हम इसके सी पिलर पे चेक करिए तो यहाँ पे जी आई टेन ग्रैंड आई टेन की बैचिंग मिल जाएगी। और टॉप पे देखिए तो इंटीग्रेटेड रूफ रेल्स दे रखी हैं। शार्क फिन एंटीना यहाँ पे बैक साइड पे आप चेक कर सकते हैं। चलिए आगे हम इस गाड़ी के रियर यानी बैक प्रोफाइल की तरफ और दिखाते हैं इसको कंप्लीट पीछे से। तो दोस्तों ये है नियोस एस्टा का बैक प्रोफाइल आपके सामने। इसमें देखिए एस्टा की यहाँ पे आपको एम्बलम भी मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देखिए पीछे के जो लुक है, डिज़ाइन है, उसको प्रीमियम बनाने के लिए इस टॉप मोस्ट वेरिएंट में आपको देखिए क्रोम गार्निश भी मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों पीछे का बम्पर आपके सामने है जिसमें सेंसर्स लगे हैं, इसमें टू पॉइंट सेंसर्स आते हैं, साथ में कैमरा भी है। तो यहाँ पे देखिए इसके लेंस को प्लेस किया गया है, रिफ्लेक्टर्स एज अ सेफ्टी मिल जाएंगे। टेल लैम्प्स की डिज़ाइन आप चेक कर लीजिए, बल्ब बेस्ड टेल लैम्प्स आपको इसमें मिलेंगे। अब दोस्तों टॉप मोस्ट वेरिएंट है तो यहाँ पे देखिए रियर वाइपर भी आ गया। डिफॉगर स्पोर्ट्स वेरिएंट से स्टार्ट हो जाते हैं, वाइपर सिर्फ टॉप मोस्ट में मिलता है। बाकी और चीज़ें चेक करा दूँ तो देखिए इंटीग्रेटेड स्पॉइलर है और सेंटर पे देख सकते हैं हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमने इस गाड़ी को कंप्लीट एक्सटीरियर से चेक कर लिया, जो भी इसके प्रीमियम features थे यानी जो एस्टा पे मिलते हैं वो मैंने पर्टिकुलरली हाईलाइट कर दिए हैं। अब चलिए चलते हैं इसके इंटीरियर्स को एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं एक और प्रीमियम फीचर जो कि मिलता है इसके सिर्फ टॉप मोस्ट वेरिएंट में, ये है इस गाड़ी की कीज़। ये देखिए इसमें आपको स्मार्ट कीज़ मिलेंगी, लॉक अनलॉक बूट ओपनर का बटन है, की चेक कर सकते हैं, दोनों ही की स्मार्ट बेस्ड हैं। और जब ये कीज़ आपके पास में है तो यहाँ पे स्मार्ट एंट्री बटन है, इसको प्रेस करिए गाड़ी लॉक हो जाएगी, इसी को प्रेस करिए अनलॉक हो जाएगी। तो यहाँ पे ये भी एक प्रीमियम फीचर है दोस्तों, की को आपको निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी पॉकेट से और ना ही गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है, बस की गाड़ी के अंदर होनी चाहिए, चाहे वो पॉकेट पे हो चाहे वो कहीं पे रखी हो, बस आपको ये बटन प्रेस करना है, इग्निशन ऑन हो जाएगा। अब बाकी दोस्तों अब हम इंटीरियर कलर थीम आपको चेक करा दें तो देखिए ग्रे टोन इंटीरियर आपको इसमें मिलता है। ये स्टैंडर्ड है, आप कोई भी वेरिएंट लीजिए आपको इंटीरियर सेम मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए वेवी पैटर्न डिज़ाइन है। सीटों के मटेरियल चेक करवा दूं तो देखिए फैब्रिक मटेरियल है। और दोस्तों इसकी सीटें खास हैं क्योंकि ये बनी है anti bacterial anti fungal material से, तो ये भी बहुत ही अच्छा फीचर है।
कभी भी इनकी सीटों से स्मेल नहीं आएगी, चाहे गाड़ी लंबे समय तक खड़ी हो। ड्राइविंग सीट चेक कर लीजिए, ये दे रखी है हाइट एडजस्टेबल, देखिए सेटिंग है इसकी, और जो इंटीग्रेटेड हेडरेस्ट मिलेंगे फ्रंट की दोनों सीटों पे। बाकी डोर पैनल चेक करवा देता हूँ, तो यहाँ पे देख लीजिए चारों विंडोज़ के कंट्रोल्स मिल जाएंगे। वन टच डाउन है, एक बार में देखिए पूरा नीचे आ गया विंडो, और वन टच अप नहीं है, सिर्फ आपको इसमें वन टच डाउन विंडो मिलेगी। बाकी यहाँ पे देख लीजिए तो ये सेंटर डोर लॉक का बटन है, आउटसाइड मिरर्स आप इलेक्ट्रिकली ऑपरेट इसमें कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे की तरफ वाटर होल्डर और स्पीकर्स लगे हुए हैं। तो आगे के features अंदर साइड के अभी जब बैठेंगे तब आपको दिखाते हैं। पहले जरा हम सबसे पीछे की तरफ आ जाते हैं और उसका आपको बूट चेक करवा देते हैं। तो ये देखिए, ये है इस गाड़ी का 260 लीटर्स का दोस्तों बूट स्पेस आपके सामने। साइज़ आप चेक कर सकते हैं। बूट लैम्प भी देखिए ये वेरिएंट कवर करता है, और पार्सल ट्रे है जो कि डिटैचेबल है, हटाना चाहे हटा सकते हैं, बूट स्पेस बढ़ाना चाहे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इसकी जो सीटिंग्स हैं पीछे की वो बेंच फोल्डिंग के साथ हैं। ये देखिए इस तरीके से एक एक्सटेंडेड लगेज स्पेस बन जाएगा। चलिए अब आपको इसका स्पेयर व्हील चेक करा दूं। ये देखिए, आ, ये दोस्तों बाकी व्हील्स तो डायमंड कट अलॉयज पे है, लेकिन स्पेयर व्हील जो है ये आपको मिलेगा स्टील पे। और साइज़ देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है one sixty five oblique seventy R fourteen inch, यानी एक इंच छोटा है। ज़्यादातर गाड़ियों में देखिए तो स्पेयर व्हील छोटे मिलते हैं, नॉर्म्स हो गए हैं, अब स्पेयर व्हील आपको ज़्यादातर गाड़ियों में छोटा ही दिखेगा। बाकी चलिए हमने चेक कर लिया बूट को, अब आ जाते हैं इसके पीछे के डोर की तरफ। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इसके डोर डिज़ाइन को, इनसाइड डोर हैंडल देख लीजिए, ये मैटी क्रोम में मिलेंगे। बाकी स्पीकर्स पीछे भी हैं, वाटर होल्डर इसमें पीछे भी दोनों डोर्स पे दिए हुए हैं। बैक सीटिंग देख लीजिए आपके सामने है, अच्छी चीज़ है। टॉप मोस्ट वेरिएंट में दोस्तों मिलते हैं height adjustable headrest, centre armrest किसी भी वेरिएंट में इस गाड़ी पे नहीं आता है। अब चलिए बैठ जाते हैं इस गाड़ी की बैक सीटिंग में और देखते हैं कितना कंफर्ट है। मेरी हाइट है five foot eight inch, driving seat मैंने अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग सेट करी हुई है। यहाँ पे देख लीजिए लेग रूम, दोस्तों इसमें काफ़ी अच्छा आपको लेग रूम मिलेगा। अगर आपकी हाइट मेरे हाइट के आसपास है तो आप यहाँ पे जज कर सकते हैं कितना आपको इसमें लेग रूम मिलेगा। आप आराम से यहाँ पे पैर को स्ट्रेच भी कर पाएंगे क्योंकि इसकी सीट थोड़ी सी ऊंची है तो पैर आपके इसमें अंदर चले जाएंगे। बाकी देखिए कंफर्ट बढ़ाएगा, यहाँ पे रियर एसी वेंट भी है और नीचे की तरफ एक तो ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउट है, तो यहाँ से हम मोबाइल चार्जिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा ऊपर साइड दिखा दूँ तो देखिए ग्रिप्स फिक्स टाइप है, सेंटर पे यहाँ पे आपको मिल जाएगी ये एक केबिन लाइट और इस साइड का भी आप ग्रिप देख सकते हैं। तो हमने देख लिया दोस्तों इस गाड़ी के पीछे की सेटिंग को। बाकी एक बार सेंटर हम भी चेक कर लीजिए, ये देखिए बहुत ऊंचा नहीं है, अगर कोई सेंटर पे बैठेगा तो हालाँकि पैर तो वो आराम से रख सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये पोर्शन उसके पैरों पे अटकेगा तो उसको पैर को फैला के बैठना पड़ेगा। चलिए अब आ जाते हैं आगे की साइड पे और देखते हैं बाकी चीज़ों को। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं Nios top most variant Asta, अंदर से आप चेक कर रहे हैं। यहाँ पे देख लीजिए, सेंटर पे देखिए इधर कुछ आपको स्पेसेस मिल जाएंगी सामान को रखने के लिए, कप होल्डर्स हैं। देखिए हैंड ब्रेक जो है क्रोम टिप के साथ दिया हुआ है। राइट साइड पे चेक करा दूँ तो ये दिया हुआ है इसमें, ये हेडलैम्प बीम एडजस्टर है। यहाँ से आप इसके हेडलैम्प के लेवल्स को सेट कर सकते हैं। स्टीयरिंग आपको इसमें प्रीमियम मिलेगा क्योंकि ये देखिए लेदर रैप्ड स्टीयरिंग आ जाता है टॉप मोस्ट वेरिएंट में। स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स हैं, एडजस्टेबल स्टीयरिंग है, यहाँ से आप इसके स्टीयरिंग को टिल्ट है ऊपर नीचे सेट कर सकते हैं। बाकी एज अ सेफ्टी इसमें देखिए एक एयरबैग दे रखा है ड्राइवर के लिए, स्टीयरिंग पे दूसरा एयरबैग है फ्रंट पैसेंजर के सामने वहाँ पे प्लेस्ड है। एबीएस है, ईबीडी है, कुछ और सेफ्टी features हैं, आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। इस साइड के लीवर को आप देख लीजिए, हेडलैम्प को ऑपरेट करने का है, फॉग लैम्प्स को यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। इस साइड से देखिए तो वाइपर को कंट्रोल करने का लीवर है, फ्रंट एंड रियर वाइपर आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों देख लेते हैं इसके मीटर को, तो ये देखिए ये हाफ डिजिटल है और जो आरपीएम मीटर है वो एनालॉग दिया है। इस साइड पे डिजिटल स्पीडोमीटर है और डिजिटल एमआईडी डिस्प्ले है। यहाँ से आप इंफॉर्मेशन स्विच कर लीजिए, ट्रिप ए ट्रिप बी आ गया, ये हो गया डिस्टेंस टू एम्प्टी, गाड़ी का माइलेज चेक कर सकते हैं, इंस्टेंट माइलेज, एवरेज स्पीड आ गई है और ये इंजन रनिंग टाइम। इसके बाद दोस्तों ये फ्यूल गॉज हो गया, आउटसाइड एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर ऊपर की तरफ डिस्प्ले कर रहा है। चलिए आ जाते हैं इसके सेंटर कंसोल की तरफ। तो इसमें आपको 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा जो कि एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ दोस्तों दिया हुआ है। तो आप इसमें अपने स्मार्टफोन को कनेक्ट कर सकते हैं और नेविगेशन को यूज़ कर सकते हैं इन एप्लीकेशंस के थ्रू। यानी दोस्तों इसमें इनबिल्ट नेविगेशन नहीं आता है। और काफ़ी लोग का क्वेश्चन आता है दोस्तों नियोस के टच म्यूजिक सिस्टम के लिए कि क्या इसमें वीडियो प्लेबैक होता है। तो दोस्तों ये वीडियो प्लेबैक सपोर्ट नहीं करता है। इसमें पेन ड्राइव लगाने के लिए यहाँ पे देखिए नीचे ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे जब आप पेन ड्राइव लगाएंगे तो अगर उसमें वीडियो सॉन्ग्स होंगे तो वो सपोर्ट नहीं करेगा, एम पी थ्री सॉन्ग्स होंगे तो वो आप इसमें प्ले कर सकते हैं। बाकी दोस्तों एसी आपको इसमें ऑटोमेटिक मिलेगा, टेम्परेचर बस सेट करिए, ऑटो मोड पे रखिए तो ये केबिन पे मेंटेन रखेगा। चलिए अब और नीचे आ जाते हैं तो एक और प्रीमियम फीचर दोस्तों आपको चेक कराता हूं जो कि आता है नियोस के टॉप मोस्ट वेरिएंट एस्टा में। यहाँ पे देखिए वायरलेस चार्जर भी मिल जाता है। इस सेगमेंट की दोस्तों जल्दी किसी गाड़ी में, मेरे हिसाब से तो किसी भी गाड़ी में दोस्तों वायरलेस चार्जर नहीं मिलता है, यहाँ पे मिलता है नियोस के एस्टा वेरिएंट में। आपका फ़ोन वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, इस पैड के ऊपर फ़ोन को रख दीजिए, फ़ोन चार्ज होने लगेगा। अगर आपका फ़ोन वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है तो कैसे चार्ज करना है, यहाँ पे एक अटैचमेंट परचेज करके लगा सकते हैं, नहीं तो डायरेक्टली अपने डेटा केबल से यहाँ से यूएसबी चार्जर है तो यहाँ से भी आप डायरेक्टली केबल के थ्रू फ़ोन को चार्ज कर पाएंगे। बाकी अगर हम इसको हटा देंगे तो देखिए एक और 12 वोल्ट का पावर आउट बन जाएगा। तो दोस्तों हमने देख लिया इस गाड़ी का प्रीमियम फीचर। चलिए अब ऊपर साइड दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए इसमें डे नाइट फीचर के साथ इनसाइड रियर व्यू मिरर है। उस पर साइड देखिए तो ये माइक दिया हुआ है, इसका म्यूजिक सिस्टम ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है। तो फ़ोन से जब आप बात कर रहे हैं आपकी आवाज़ यहाँ से जाएगी। चलिए आगे हम इस साइड पे तो देखिए सनवाइजर्स के बैक साइड पे वैनिटी मिरर है और इस साइड पे आपको मिलेगा टिकट होल्डर। अब आपको इसका बॉक्स भी चेक करा देता हूँ। तो पैसेंजर के सामने देखिए यहाँ पे एक ओपन स्पेस है सामान को रखने के लिए, और ये देखिए कूल्ड ग्लोव बॉक्स आपको मिलेगा। यहाँ पे नॉब दे रखा है, ऑन कर दीजिए। एसी अगर चल रहा है तो ये कंपार्टमेंट ठंडा हो जाएगा, कुछ आपने इसमें सामान रखा है तो वो भी ठंडा बना रहेगा। हमने देख लिया दोस्तों इस गाड़ी के प्रीमियम फीचर्स, काफ़ी सारे ये अच्छे फीचर्स दोस्तों कवर करती है गाड़ी। अब चलिए बात करते हैं इसके ट्रांसमिशन की। तो दोस्तों ये गाड़ी चाहे आप पेट्रोल पे लीजिए चाहे आप डीजल पे लीजिए, दोनों पे ही मैनुअल ट्रांसमिशन जो है वो फाइव स्पीड पे मिलेगा। रिवर्स गियर हम जैसे ही लगाएंगे, ये देखिए रिवर्स पार्किंग कैमरा एक्टिवेट हो गया। गाइडलाइंस भी आ रही हैं और साथ में बीप भी आपने सुनी थी जो कि सेंसर्स की थी। बीप आवाज़ के द्वारा आपको अलर्ट करेगी, कैमरा पीछे का व्यू दिखाएगा। तो दोस्तों हमने देख लिया इस गाड़ी के सारे features, सब अच्छे features दोस्तों ये गाड़ी कवर कर लेती है और सेगमेंट बेस्ट features भी इसमें मिल जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम इसके इंजन की। तो बोनट यहाँ से ओपन होगा। दोस्तों ये आप चेक कर रहे हैं नियोस का 1.2 लीटर कप्पा पेट्रोल इंजन, जिसका डिस्प्लेसमेंट है double one nine seven C C का, चार सिलेंडर पर बना है। मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 83 पी एस का, 6000 आर पी एम पे। टॉर्क है double one three point eight N M का, 4000 आर पी एम पे। मैनुअल ट्रांसमिशन में दोस्तों माइलेज क्लेम किया गया है पेट्रोल पे 20.70 किलोमीटर पर लीटर में। वहीं जब इसके डीजल इंजन की बात करेंगे तो सेम 1.2 लीटर का U two C R D I technology based इसका डीजल इंजन आपको मिलेगा, जिसका डिस्प्लेसमेंट है double one eight six C C का, ये तीन सिलेंडर पर बना है। मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 75 पी एस का, 4000 आर पी एम पे। टॉर्क है 190 एन एम का, 1750 से लेके 2250 आर पी एम तक। माइलेज इसका क्लेम किया गया है 26.20 किलोमीटर पर लीटर में। और साथ में दोस्तों इसके इंजन पे वारंटी मिलती है three years one lakh kilometre की, जिसको आप अप टू फाइव ईयर्स तक एक्सटेंड करवा सकते हैं। सो दोस्तों आपने चेक कर लिया Hyundai Grand i10 Nios का Top Most Variant Asta। दोस्तों ये एक गाड़ी ऐसी है जिसमें अच्छे features के साथ प्रीमियम features भी मिल जाते हैं, जैसे कि projector headlamps, wireless charger, engine start stop button, smart key और भी बहुत कुछ इसमें दिया हुआ है जो मैंने आपको अपने इस वीडियो में दिखा दिया। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं अभी तक Car Duniya को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे कार्स के अब वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ तो उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएँ। मिलते हैं बहुत ही जल्द अपने नए रिव्यू के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना रखिए ख्याल। Thank you.